हेलो बहुत जिन गर्ल्स आपका स्वागत है हमारे चैनल जिसका नाम इंडियन अकाडमी आफ कॉमर्स और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहा है भी हम करने वाले हैं पैटी कैश्बुक करते हैं पैटी कैश्बुक टेक है थाप आप पोलिया यह वह यह है कि आपको अवी तक पता चल चुका है कि इतने भी सारे कैस्ट डिसीफ टेलिए क्टे प्लोड को जितने बी सारे प्धेमिन न को टॉन्हुत है आप उसको रिकार्ड करते हो कैश्बुक में राइट आपको को पता ही है लेकिन आप अगर प्रैक्टिस में हो अगर आप अकाउंट्स मेंटेन करते हो तो फिर आपको पता चलेगा कि बिजनस में बहुत सारे ऐसे चोटे-चोटे खर्चें होते हैं जिसको भी रिकॉर्ड करना काफी mandatory ड precious दिख यहां पर लिखा हुआ है If all these small payments are also recorded in cashbook, the cashbook will become bulky. ठीक है, इस सारे चुड़ शोटे खर्चों को भी अगर लिखा जाए, तो से क्या होगा कि cashbook जो हो बहुत जादा बल्की हो जाएगा, बहुत सारे पीज़ जो है इन सब कामों के कारण, in order to reduce the burden on the cashier, a separate book called petty cashbook is maintained for recording all such small payments, देखो तो इस burden को reduce करने के लिए, cashier के burden को reduce करने के लिए, एक separate book बनाया जाता है, जिसका नाम है petty cashbook, जहाँ पे हम इन छोड़े-छोड़े transactions को जो हैं वहाँ पे लिखते हैं, right, is maintained for recording all such small payments, तो जितने भी small payments है, generally payments ही होते है, small, हना उन सब को लिखने के लिए जो है, हम उसको cashbook में लिखेंगे, उसके लिए हम एक अलग से book बनाएंगे, इसका नाम रखेंगे petty cashbook, और उसी में हम सारी के सारी entries को करेंगे, अब petty cashier is appointed for this purpose, और इसके लिए देखो एक petty cashier भी appoint करवाया जाता है, जिसमें उसका काम होता है कि इन सारे छुड़े छुड़े transactions को petty cashbook में put करना, ताकि in future अगर कभी इसके जुरत पड़ती है कि कौन से पैसे कहां खर्च हुएं, कितने हुएं, वो चीज वहां से उनको पता चल पाए, he's paid a certain sum in advance, तो petty cashier जो होता है, उसको फ़हले से ही कुछ पैसे जो हैं, दे दिये जाते हैं, advance में, उसके salary के रूप में, he keeps on making small payments out of his advance and records them in the petty cash book, तो इस केस में देखो क्या होता है, कि जो cashier होता है, उसको पहले ही पैसे दे दिये गया, petty cash book खर्च के लिए, तो जैसे जैसे वो खर्च उसका होता है, वैसे वैसे जो है, वो petty cash book में उसका record रखता है, या फिर उसकी entry वहां पे, वो करता है, ठीक है the amount of money given to petty cashier is called petty cash, ठीक है, तो जो पैसे petty cashier को दिये जाते हैं, उसे कहा जाता है petty cash, और जैसे जैसे expenses होता है, petty cashier क्या करता है, उन सारे expenses को वो declared side में लिख करके, जो भी balance steady video होता है, वो फिर उसको वहां से निकाल लेता है, तो petty cash book बहुत important है, petty cash book इसलिए maintained किया जाता है, त काफी important होता है, अगर इसके खर्च काफी जादा अगर होता है, तो petty cash को काफी जाता काम आता है, उन सब लोगों के लिए जो की छोटे-छोटे खर्च जो है उनका और ज्यादा होता है, ठीक है, तो यह हमार आज का पूर लक्शर था, जिसमें मैं आपको petty cash book के बारे में प